Hello friends, subscribe to our channel and press the bell icon to never miss any updates.
Hi everyone, हम लोग पिछले लेक्चर में सीख रहे थे कि किसी भी circuit में करंट की वैल्यू कैसे निकाली जाती है और दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस और या किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे पोटेंशियल कैसे निकाला जाता है। तो आइए उसको रिवाइज करते हैं एक क्वेश्चन से, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे Kirchoff Current Law और KirchoffVoltageLaw की तरफ। तो <clears throat> सबसे पहले अगर हम बात करें तो प्लस माइनस की बात कर लेते हैं, साइन की बात कर लेते हैं कि रेजिस्टेंस में और हमारे बैटरी में साइन कैसे लगाते हैं। तो बैटरी में साइन का मतलब क्या होता है यार, कि हमारा एक बैटरी है तो इसको हम क्या बोलते हैं, हायर पोटेंशियल, और ये क्या होता है, लोअर पोटेंशियल। हायर पोटेंशियल को प्लस से दिखाया जाता है और लोअर पोटेंशियल को माइनस से दिखाया जाता है। तो ये आपका क्या है, हायर टर्मिनल ए पॉइंट और लोअर टर्मिनल क्या है, बी पॉइंट। और बैटरी अगर पाँच वोल्ट का है तो पाँच वोल्ट की बैटरी का मतलब क्या है, पाँच वोल्ट का बैटरी का मतलब ये है कि इस बैटरी को जहां भी लगाया जाएगा ये पाँच वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करे, करेगा। दैट्स इट। मतलब ये श्योर है कि अगर इस बैटरी को लगाया जाएगा तो पाँच वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस ये क्रिएट करेगा। मतलब ए और बी के बीच में जो पोटेंशियल का डिफरेंस होगा, जो भी पोटेंशियल का डिफरेंस होगा वो पाँच होगा। एक बात। और दूसरी बात ये कि अगर आपका एक रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस मान लेते हैं कैपिटल आर बराबर टू ओम, और इसमें करंट का फ्लो हो रहा है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, और करंट अगर from left to right flow कर रहा है तो ऑब्वियस सी बात है यार, current always flows from higher potential to lower potential. Current हमेशा हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ चलता है रेजिस्टेंस में, और अगर हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ चलता है तो ये हमारा अगर पॉइंट ए है तो ये हायर पोटेंशियल पे होगा, और ये अगर पॉइंट बी है तो लोअर पोटेंशियल पे होगा। इसीलिए रेजिस्टेंस में जो प्लस माइनस लगाया जाता है वो प्लस माइनस इस तरीके से लगाया जाता है। तो इसलिए कहा जाता है कि अगर करंट के डायरेक्शन में रेजिस्टेंस में आप, आप अगर चल रहे हैं तो करंट के डायरेक्शन में हमेशा पोटेंशियल घट जाता है, हमेशा पोटेंशियल करंट के डायरेक्शन में घट जाता है, क्योंकि current always flows from higher potential to lower potential. कितना घट जाता है, जितना ये ड्रॉप करेगा OhmsLaw से, V बराबर आई आर। अच्छा ठीक है, तो जैसे circuit एक आध दो circuit और ले लेते हैं, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। जैसे अगर सिंपल से अगर हम बात करें कि मान लेते हैं ये आपका कोई circuit है, यहाँ बैटरी लगा देते हैं, एक रेजिस्टेंस है यहाँ पर, और यहाँ भी हम बैटरी लगा देते हैं इस तरीके से। एक रेजिस्टेंस आपका यहाँ मान लेते हैं, और एक रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस यहाँ मान लेते हैं और बैटरी यहाँ लगा देते हैं, और बैटरी यहाँ लगा देते हैं। ये 6 वोल्ट, ये 2 वोल्ट, एक बैटरी यहाँ लगाओ रेजिस्टेंस के जगह पर, ये 8 वोल्ट और ये 2 ओम और ये 1 ओम। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि find out the current in each path, find out the current in each path, हर पाथ में करंट की वैल्यू आपको बतानी है। तो ध्यान दो, सबसे पहली बात मैंने पिछले लेक्चर में आपको क्या बोला था, मैंने पिछले लेक्चर में आपको बोला था एक जगह जीरो मानो और जीरो मान के हर जगह का पोटेंशियल लिख दो। जिस, जिस दिन आप एक जगह जीरो मानकर हर जगह का पोटेंशियल लिखना स्टार्ट कर दोगे तो हर रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आ जाएगा। तो मैं जीरो नीचे मानता हूं और यहाँ जीरो मान के मैं हर जगह का पोटेंशियल डिफरेंस लिखना स्टार्ट करता हूं। ध्यान दो, सबसे पहले यहाँ पे मैंने अगर जीरो लिखा तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, इस वाले पॉइंट पर, इस वाले पॉइंट पे लिखूंगा 2 वोल्ट। क्यों लिखूंगा 2 वोल्ट यार, क्योंकि ये माइनस है, ये प्लस है, इस साइड से इस साइड जाने में पोटेंशियल आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ये माइनस है, ये प्लस है, इस, इसलिए इस साइड से इस साइड जाने में पोटेंशियल बढ़ जाएगा। कितना बढ़ जाएगा, 8 वोल्ट, मतलब इसके हर एक पॉइंट पर, मतलब इधर 8 वोल्ट आया और इसके हर एक पॉइंट पे क्या जाएगा, पोटेंशियल आठ वोल्ट, 8 वोल्ट आ जाएगा। You know ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा कंडक्टर है, कोई बैटरी कोई रेजिस्टेंस नहीं है, इसका मतलब conductor, conductors are equipotential surface, conductors are equipotential surface. तो कंडक्टर के हर एक पॉइंट पे पोटेंशियल सेम होना चाहिए। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ा है ना कि कंडक्टर्स क्या होते हैं, कंडक्टर हमारे इक्विपोटेंशियल होते हैं जिसके हर एक पॉइंट पे पोटेंशियल की वैल्यू क्या होती है, सेम होती है। तो इस कंडक्टर के हर एक पॉइंट पे पोटेंशियल की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी। तो यहाँ पे कितना, 8 वोल्ट। अब देखो ना कि ये प्लस है, ये माइनस है, तो ये 8 वोल्ट है, तो इधर से इधर जाने में पोटेंशियल घट जाएगा क्योंकि प्लस से माइनस आ रहे हैं, और प्लस से माइनस आ रहे हैं तो 8 में से 6 चला जाएगा, कितना बचेगा, 2 वोल्ट। तो यहाँ का पोटेंशियल कितना हो गया, 2 वोल्ट। तो <clears throat> अब हमारे पास 2 रेजिस्टेंस है, क्योंकि OhmsLaw लगाने वाले हैं यार, तो मेक श्योर OhmsLaw हमेशा रेजिस्टेंस में ही लगता है, और अगर OhmsLaw रेजिस्टेंस में लगता है तो सिर्फ रेजिस्टेंस में ही ओम्स का फॉर्मूला यूज करके हम करंट बता सकते हैं, ठीक है। तो अब अगर तुम ध्यान से देखो तो इस रेजिस्टेंस में हायर पोटेंशियल कौन हुआ, 2 वोल्ट, और ये लोअर पोटेंशियल 0 वोल्ट। तो make sure current always flows from higher potential to lower potential. तो करंट का जो भी डायरेक्शन होगा वो डायरेक्शन नीचे की तरफ होगा, फ्रॉम हायर टू लोअर, इस तरीके से। मान लेते हैं ये करंट कितना है, मान लेते हैं ये आई वन करंट है। यहाँ पे करंट का डायरेक्शन किधर होगा, फ्रॉम हायर टू लोअर। क्यों? क्योंकि इस रेजिस्टेंस का एक टर्मिनल ये है तो 8 वोल्ट और दूसरा टर्मिनल ये है तो 2 वोल्ट। तो current always flows from higher potential to lower potential. ये करंट की वैल्यू मान लेता हूँ आई टू, और ये ऐसे ऐसे यही आई टू पूरे पूरे इस ब्रांच में फ्लो करेगा।
तो इधर आई टू आ रहा है, इधर आई वन आ रहा है। सबसे पहले आई वन आई, आई टू की वैल्यू निकाल लेते हैं। आई वन बराबर कितना, पोटेंशियल डिफरेंस, डिफरेंस कितना है का दो का है और रेजिस्टेंस कितना है वन है, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई दो एम्पियर, मतलब ये तो दो एम्पियर आ रहा है। और अगर इसकी हम बात करें तो डिफरेंस कितना है का आठ माइनस दो, तो आई टू बराबर कितना आ जाएगा यार, आई टू बराबर आ जाएगा आठ माइनस दो अपॉन में रेजिस्टेंस कितना है, रेजिस्टेंस है दो का, then this is equal to six by two, मतलब कितना थ्री एम्पियर। मतलब हमारा आई, आई वन है टू एम्पियर और आई टू थ्री एम्पियर है, तो ये आई वन इधर से आएगा, आई टू इधर से आएगा, यहाँ पे मिलेगा और इस वाले ब्रांच में चला जाएगा। मतलब this is the value of I and this I is equal to I one plus I two. अब बताओ इस वाले में मैंने कोई फॉर्मूला लगाया क्या? नहीं, यहाँ पे सिंपल मैंने क्या किया, ऐड किया, सिंपल मैंने क्या किया, ऐड किया। तो जिस ब्रांच में ओनली सिर्फ बैटरी रहता है वहां पे OhmsLaw नहीं लगाते हैं, वहां पे हम सीधा सीधा क्या करते हैं, सीधा सीधा नोडल पॉइंट पर, नोडल पॉइंट मतलब जंक्शन पॉइंट पे देखते हैं कि कितना करंट आ रहा है और कितना जाएगा। ठीक है, तो ध्यान से अगर आप देखो तो तीन दो कितना हो गया, पांच एम्पियर, मतलब इसकी वैल्यू कितनी है पांच एम्पियर। तो इसमें करंट फ्लो करेगा पांच एम्पियर, इसमें करंट फ्लो करेगा दो एम्पियर और इसमें करंट फ्लो कर रहा था आई टू बराबर तीन एम्पियर। दैट्स इट। तो इस तरीके से इस, इस वाले circuit में ये करंट फ्लो कर रहा है। तो अब देखो यार, कभी-कभी प्रॉब्लम हो जाती है। प्रॉब्लम कब होती है, जैसे मैंने इस क्वेश्चन में शुरुआत मैंने जल्दी जल्दी मैंने क्या बनाया था, एक रेजिस्टेंस बना दिया था। मैंने इस क्वेश्चन में जल्दी जल्दी में एक रेजिस्टेंस बना दिया था यहाँ पर, ये इस तरीके से, मान लो ये दो ओम है। तो अब अगर आप यहाँ पे जीरो वोल्ट मानोगे, अब अगर आप यहाँ पे जीरो वोल्ट मानोगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, दो वोल्ट हो जाएगा। लेकिन अब इस दो वोल्ट के बाद आप और कहीं पर पोटेंशियल नहीं लिख सकते, समझ रहे हैं बात को। अब ये यहाँ पे जीरो मानेंगे तो यहाँ दो मानेंगे, उसके बाद कहीं पे नहीं लिख सकते हैं क्योंकि फिर हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं रहा। यहाँ पे जब बैटरी था, यहाँ बैटरी था तो यहाँ इस पर जीरो मान के यहाँ पे मैं आठ वोल्ट लिख सकता था, लेकिन अब मैं यहाँ पे आठ वोल्ट नहीं लिख सकता क्योंकि इस वाले ब्रांच में भी करंट नहीं है, इस वाले ब्रांच में भी करंट नहीं है। तो इस तरीके से इधर भी रेजिस्टेंस आ गया तो इधर का पोटेंशियल कुछ और होगा, इधर भी रेजिस्टेंस है तो यहाँ का पोटेंशियल कुछ और होगा। यहाँ दो वोल्ट किसकी वजह से लिखा, इस आठ वोल्ट की वजह से। जब मुझे यहाँ आठ वोल्ट पता था तब मैंने लिख पाया, है ना। तो अब यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई, अब मैं करंट कैसे लिखूं, क्योंकि हर एक पॉइंट का पोटेंशियल अब हम नहीं बता सकते, सिर्फ इस पॉइंट का पोटेंशियल बता सकते हैं यहाँ जीरो मानकर, है ना। तो यहाँ पे प्रॉब्लम आने लगी, सिचुएशन बदल गया, और जब सिचुएशन बदल गया तो लोगों ने कहा कि कोई तो तरीका बताओ जिससे इस क्वेश्चन का आंसर मिल सके। तो लोगों ने कहा KCL, किरचॉफ को बुलाओ। तो किरचॉफ साहब आए और अपना उन्होंने लॉ दिया। उन्होंने क्या लॉ दिया, वही लॉ को समझाने चल रहा हूं। तो सबसे पहला लॉ है उनका kirchoff current law. किरचॉफ ने circuit को सॉल्व करने के दो लॉ बताए हैं, to find the potential difference between two, two points and to find the current in the circuit. इन्होंने दो लॉ दिए थे बेसिकली, और दो, दोनों के दोनों लॉ क्या बताते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस बताते हैं दोनों, दो पॉइंट के बीच में, और करंट बताते हैं। जो आपको अच्छा लगे वो आप यूज करो यार, जो आपको पसंद आए वो यूज करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो किरचॉफ का पहला लॉ, किरचॉफ का पहला लॉ क्या कहता है? सबसे पहले मैं नाम बदल बता देता हूँ सब, इसका, इसका कई और नाम भी है। इसको बोलते हैं, पहला नाम तो यही है, इसके नाम पर ही कि इन्होंने पहला नाम, पहला लॉ क्या दिया था उसके बेसिस पे किरचॉफ फर्स्ट लॉ इसको बोलते हैं। इसका दूसरा नाम है kirchoff current law. क्यों करंट लॉ बोला गया? क्योंकि ये करंट के बारे में जानकारी देता है। Kirchhoff current law, Kirchhoff current law. अच्छा, ये बात हो गया। और इसको दूसरा नाम भी बोलते हैं इसका Kirchhoff junction law, Kirchhoff junction rule बोल देते हैं लोग, लॉ बोल दो। चलो, अब इन्होंने बेसिकली बोला क्या, इन्होंने बेसिकली बोला क्या कि मान लो हमारे किसी भी complex circuit का, कोई भी circuit का एक छोटा सा पार्ट है जिसमें एक जंक्शन पॉइंट है। मान लेते हैं ये हमारा कोई रेजिस्टेंस है, एक रेजिस्टेंस यहाँ है, एक रेजिस्टेंस यहाँ है, एक रेजिस्टेंस यहाँ है और एक रेजिस्टेंस यहाँ है। सपोज मैंने circuit का कोई पार्ट ले लिया है, मतलब थोड़ा सा छोटा सा हिस्सा ले लिया है जिसमें आपको दिख रहा है कि एक हमारा एक जंक्शन पॉइंट है। इसको क्या बोलते हैं? जंक्शन। जंक्शन मतलब जहां कई रास्ते मिले। बताओ इस, इस पॉइंट से कई रास्ते होंगे ना, एक पाथ ही होगा, एक पाथ ही होगा, एक पाथ ही होगा, मतलब इस पॉइंट से कई रास्ते निकल रहे हैं। तो कई रास्ते निकल रहे हैं इसको, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? जंक्शन पॉइंट, या फिर इसे बोला जाता है नोडल पॉइंट। क्या बोला? नोडल पॉइंट, या फिर सिंपली नोड बोल देते हैं। तो ये जंक्शन पॉइंट है, ये जंक्शन है जहां पर पांच वायर्स आके एक ही जगह पर मिल रहा है। तो ये छोटा सा पार्ट है circuit का, तो अगर circuit का छोटा सा पार्ट है इसका मतलब बैटरी उटरी लगा होगा यार, और अगर बैटरी लगा हुआ है इसका मतलब ये कि इसमें करंट वरेंट होगा। सपोज मैं मान लेता हूं कि इधर करंट आया कितना, I one, इधर से करंट कितना आया आई टू, तो इधर करंट कितना चला गया I three, इधर करंट कितना चला गया आई फोर, और इधर करंट कितना चला गया आई फाइव। अब देखो ना कि इस इधर से आ रहा था करंट I one और इधर से करंट आ रहा था आई टू, उधर चला गया I three, इधर चला गया आई फोर, इधर चला गया आई फाइव। क्या कहता है दिमाग, तो कुछ कह ही रहा होगा। ये तो मैं पहले भी बोल चुका हूं इस पर कि इस जंक्शन पॉइंट पर अगर तुम ध्यान से देखो तो जितनी करंट आ रही होंगी, जितनी करंट आ रही होंगी उतनी की उतनी ही करंट निकल जाएँगी। मतलब आने वाली करंट इज इक्वल टू जाने वाली करंट। अगर if you observe, uh, if you observe the point O, और इस पॉइंट पर अगर तुम खड़े हो तो जितनी भी, जितनी भी करंट अगर आ रही है वो सारी की सारी करंट इस साइड से निकल जाएँगी। मतलब incoming current is equal to outgoing current, इसी को बोलते हैं किरचॉफ फर्स्ट लॉ। किरचॉफ फर्स्ट लॉ कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। किरचॉफ फर्स्ट लॉ का मतलब होता है आने वाली जितनी टोटल करंट होती है किसी जंक्शन पॉइंट पर उतनी ही होती है जाने वाली। टोटल कर, total incoming current at the junction point is equal to the total out, outgoing current from the junction point. तो यही है हमारा। तो क्या लिखेंगे हम? यही लिखेंगे, incoming current, incoming current, current is equal to outgoing current. जितनी आ रही है उतनी ही जाएगी। अब सोचो ना यार, अगर एक सेकंड में 10 कूलम चार्ज इधर से आ रहा है और एक सेकंड में 5 कूलम चार्ज इधर से आ रहा है, तो एट द सेम टाइम एक ही सेकंड के अंदर उतना ही टोटल चार्ज निकल जाना चाहिए। मतलब there is no accumulation of charge at the point O. यहां पर इस पॉइंट ओ पर कोई भी चार्ज का एक्यूमुलेशन नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर चार्ज का एक्यूमुलेशन होने लगेगा जंक्शन पॉइंट पर तो जंक्शन फूलने लगेगा और फट जाएगा, है ना। अगर स्टडी फ्लो करना है circuit के अंदर, ढंग से फ्लो करना है, तो क्या कहा जाता है कि जितनी करंट इधर से आ रही है, जितनी करंट इधर से आ रही है, कहने का मतलब बेसिकली चार्ज, करंट कहो चाहे चार्ज को, एक ही बात है, क्योंकि असली में तो चार्ज ही फ्लो कर रहा है। तो एक सेकंड के अंदर जितनी चार्ज इधर से आ रही है, एक सेकंड के अंदर जितनी चार्ज इधर से आ रही है, एट द सेम टाइम एक सेकंड के अंदर टोटल का टोटल चार्ज तीनों ब्रांच में बट जाएगा। That is basically known as, that is basically known as, uh, Kirchhoff first law. ये किरचॉफ फर्स्ट लॉ है। इसे जंक्शन लॉ क्यों बोला, इसे जंक्शन रूल क्यों बोला? क्योंकि ये जंक्शन पे लगता है, ये जंक्शन के लिए रूल बनाया गया है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, किरचॉफ जंक्शन रूल। और kirchoff current law क्यों बोला इसी को? kirchoff current law इसलिए बोला क्योंकि करंट की बात कर रहे हैं। Total incoming current is equal to total outgoing current, इसीलिए इसका तीन नाम है, Kirchhoff first law, Kirchhoff current law और किरचॉफ जंक्शन लॉ। अच्छा, तो अगर आप ध्यान से देखें तो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, मैं कहना ये चाह रहा हूं कि ये कंजर्वेशन चार्ज के कंजर्वेशन लॉ को फॉलो करता है। This law is based on conservation of electric charge. Obvious सी बात है, जितनी टोटल चार्जेस आएंगी इस जंक्शन पॉइंट पे उतनी टोटल चार्ज निकल जाएंगी। इसका क्या मतलब है? There is no accumulation of charge. इसका मतलब जितना चार्ज आ रहा है एक सेकंड में उतना ही चार्ज एक सेकंड के अंदर उधर निकल जा रहा है, तीनों ब्रांच में निकल जा रहा है। इसका मतलब चार्ज कंजर्व्ड है। चार्ज क्या है? कंजर्व्ड है। तो हम क्या लिख सकते हैं? This law is based on based on conservation of, conservation of electric charge. और एक पॉइंट और लिख सकते हैं, there is no accumulation of charge, there is no accumulation of, accumulation of charge at junction point, at junction point. तो किरचॉफ लॉ तो बस इतना सही है, लेकिन किताबों में बहुत कुछ लिखा रहता है, उस पर भी बात कर लेते हैं। किताबों में वैसे क्यों लिखा रहता है, किताब, किता, किताबों में कहते हैं the according to first law of Kirchhoff, according to Kirchhoff first law the algebraic sum of, the algebraic sum of total current at the junction point is equal to 0। The algebraic sum of total current at the junction point is equal to 0। देखो मैं इसको कैसे प्रूव करता हूँ। पहले अलजेब्राइक सम का मतलब समझिए। अलजेब्राइक सम का क्या मतलब होता है? अलजेब्राइक सम का मतलब है साइन के साथ करंट को जोड़ना। जैसे मैं अगर तुमको बोलूं कि इनकमिंग करंट क्या है, तो इनकमिंग करंट क्या है, आई वन प्लस कितना आई टू, और आउटगोइंग करंट कितना है, आउटगोइंग करंट अब अपना है I three plus I four plus I five. तो सोच के देखो ना, अगर आपने आने वाली करंट को पॉजिटिव मान लिया तो जाने वाली करंट क्या हो जाएगी, निगेटिव। ऑब्वियस सी बात है। अगर आने वाली करंट को आप अगर आप बोल रहे हैं पॉजिटिव, तो जाने वाली करंट को कुछ ना कुछ तो बोलना पड़ेगा। तो आने वाली करंट अगर आप पॉजिटिव मान लिए तो जाने वाली करंट क्या हो जाएगी, निगेटिव। इसको बोलते हैं अलजेब्राइक सम। या फिर अब अगर आप जाने वाली करंट को पॉजिटिव मान लेते हैं तो आने वाली करंट निगेटिव, मतलब एक ना एक को तो पॉजिटिव निगेटिव मानना पड़ेगा। तो वही कहा जा रहा है, अगर आने वाली करंट को पॉजिटिव मान रहे हैं तो जाने वाली करंट निगेटिव हो गई, तो सबका जो, जो टोटल करंट है, टोटल करंट का जो सम होगा with sign is always equal to zero. ये किरचॉफ फर्स्ट लॉ बोलते हैं। कैसे? यहीं से आएगा, incoming current is equal to outgoing current. सोच के देखो, अगर मैं आने वाली करंट को पॉजिटिव मान लिया तो उसका मतलब I three, I four, I five negative हो गया। तो बहुत अच्छे से अगर आप देखो तो यहाँ मैं लिख रहा हूं, इसी चीज को मैं यहाँ लिख रहा हूं कि मैं लिख सकता हूं कि I one, I one plus I two minus I three minus I four minus I five is equal to zero. ठीक है भाई, I three, I four, I five को मैंने इस साइड में कर लिया। बहुत अच्छे से देखो तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, I one plus I two plus minus में आई थ्री प्लस माइनस में आई फोर प्लस माइनस में I five is equal to zero.
ठीक है भाई, अगर ऐसा मैंने लिखा है तो इसका मतलब ये कि सारे करंट्स को मैं क्या कर रहा हूं, ऐड कर रहा हूं, सीधा सीधा मैं ऐड कर रहा हूं इस जंक्शन पॉइंट पे। जंक्शन पॉइंट पे खड़े होकर मैं देखा कि इस, अ, मतलब कि सारे ब्रांच में कितनी करंट है और सारे ब्रांच में करंट मैंने देखा, उसके बाद साइन भी देखा। अगर आने वाले को पॉजिटिव मान लिया, जाने वाले को नेगेटिव साइन लगा दिया और सारे करंट का मैंने ऐड कर दिया, सारे करंट का सम कर दिया, तो हमें ये पाया, हमने ये पाया कि summation of all the currents at the junction point is always equal to zero. Summation of all the currents at the junction point is always equal to zero. लेकिन ध्यान दो, ये साइन के साथ मैंने लिखा है, इसलिए मैंने sum of the all the current at the junction point is equal to zero. यही किताबों में लिखा रहता है किरचॉफ फर्स्ट लॉ के बारे में, है ना, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है यार, है ना, वही चीज है, incoming current is equal to outgoing current. सवाल लगाने के लिए आपका यही काम आएगा, आने वाली करंट इज इक्वल टू जाने वाली करंट, दैट्स इट, है ना। सवाल लगाने के लिए यही काम आएगा, आने वाली करंट इज इक्वल टू जाने वाली करंट। अगर आप पहचान पा रहे हैं कि कितनी करंट जंक्शन की तरफ आ रही है और कितनी करंट जंक्शन से जा रही है, तो आने वाली करंट इज इक्वल टू जाने वाली करंट कर दिया, दैट्स इट। ये लगाने की कोई जरूरत नहीं है, तो डेफिनेशन के हिसाब से हो गया कि कभी किताबों में पूछ दिया जाएगा कि, अ, किरचॉफ फर्स्ट लॉ को थोड़ा डिफाइन करो, थोड़ा लिखो, या कोई टीचर पूछ देगा तो इस तरीके से आप बता सकते हैं। लेकिन सीधा सीधा इसका मतलब है यार कि आने वाली करंट इज इक्वल टू जाने वाली करंट, दैट्स इट। चलो इसका मैं थोड़ा सा और आसान तरीका बताता हूँ, इसका मैं थोड़ा सा और आसान तरीका बताता हूँ। जैसे मैंने आपको ये बोला कि <clears throat> हम्म, इस तरीके से वायर्स है, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस बना नहीं रहा हूं, खाली वायर्स मैंने बना दिया। और इस वाले पाथ पर, इस वाले पाथ पर मैंने करंट दिखाया है आई वन, इधर चला गया करंट आई टू और इधर से करंट आ रहा है आई थ्री। तो बताना है जंक्शन पॉइंट पे किरचॉफ फर्स्ट लॉ लगाना है, जंक्शन पॉइंट पर, जंक्शन पॉइंट जे पर किरचॉफ फर्स्ट लॉ लगाना है। क्या करेंगे आप? अगर आपसे पूछा जाए किरचॉफ फर्स्ट लॉ लगाओ तो सीधा सीधा आप क्या करेंगे? सीधा सीधा क्या किया जाएगा, अगर करंट आपको दे रखा है इस तरीके से, तो आने वाली करंट कितनी है जंक्शन पॉइंट की तरफ, आने वाली है आई वन है और आने वाली आई थ्री है और जाने वाली कितनी है आई टू है। तो क्या लिखेंगे, I one plus I three बराबर कितना हो जाएगा आई टू। बहुत अच्छी बात है, ये काम तो आप कर लेंगे। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, आपको करंट का करंट जज करना पड़ता है कि करंट किधर से आएंगी, है ना। सवालों में कभी-कभी ऐसा होगा कि करंट को आपको जज करना पड़ेगा करंट किधर से आएगा। जैसे मैंने मान लो, जैसे मैंने मान लो ये circuit बना दिया आपके सामने, यही वाई टाइप्स का है ना, मतलब रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस बना हुआ है आपका, रेजिस्टेंस है यहाँ पर, है ना, रेजिस्टेंस यहाँ लगा हुआ है, यहाँ भी रेजिस्टेंस लगा हुआ है, और आपसे, और आपसे करंट पूछ रहा है तीनों ब्रांच में, है ना। लगाएँगे तो Kirchoff Current Law ही आएगा तो उसी से ही, है ना, लेकिन आपको जज करना पड़ता है कभी-कभी कि किस डायरेक्शन में करंट को माने। तो डोंट वरी अबाउट इट यार, है ना, डोंट वरी अबाउट इट, ये किरचॉफ लॉ है, कभी गलत नहीं होता। अगर आप इसको ढंग से लगाते हैं तो ये कभी गलत नहीं होता, है ना। सुनो मेरी बात, मैं क्या कहता हूँ, किस तरीके circuit दे दिया तो आप इस ब्रांच में क्या करो ना, इस ब्रांच में हमेशा जंक्शन से हमेशा करंट जाते हुए मान लो, हमेशा जंक्शन से करंट जाते हुए मान लो, ये करंट आप जाते हुए मान लो, ये करंट आप जाते हुए मान लो, और ये करंट आप जाते हुए मान लो। मान लो कि ये करंट आपका कितना है आई वन, और ये करंट आई टू, ये करंट आई थ्री। सर आप ये कैसे मान सकते हैं, ये कैसे होगा? हो जाएगा, है ना। आप अगर ऐसे मान लेंगे तो क्या कुछ गलत लग रहा है क्या? हाँ ऑब्वियस सी बात है गलत लग रहा है, क्योंकि जंक्शन पॉइंट से सिर्फ करंट निकल रहा है। ऐसे कैसे हो सकता है जंक्शन पॉइंट से सिर्फ करंट निकले? अरे कहीं ना कहीं से तो आ रहा होगा, लेकिन मैं मान रहा हूं कि नहीं यहाँ से करंट निकल रहा है, कहीं से आ नहीं रहा है। अगर ऐसा मान लेते हैं तो क्वेश्चन आपका आसान हो जाएगा। और किरचॉफ लॉ कभी भी गलत आंसर नहीं देता है, ऐसा आप मान सकते हैं। आप इसमें करेंगे तो क्या होगा, इसमें करेंगे तो क्या होगा, पहले किरचॉफ लॉ लगाइए। मान लीजिए कि सर्किट मतलब सब कुछ सही है, किरचॉफ लॉ पहले लगाओ। अगर किरचॉफ लॉ लगाओगे तो जाने वाली करंट पॉजिटिव मान लो। अब बताओ कहीं से आ रही है क्या? कहीं से कोई करंट नहीं आ रही है, सिर्फ जा रही है। तो आप क्या लिखोगे, incoming current zero is equal to I one plus I two plus I three. तो क्या लिखेंगे, I one plus I two plus I three बराबर जीरो। ठीक है। अच्छा, ऐसा करने के बाद हुआ क्या? हुआ ये कि आप इस तरीके से अगर लिख देंगे, मान लो आपने दो ब्रांच में करंट की वैल्यू निकाल ली, दो ब्रांच में करंट की वैल्यू निकाल ली और दोनों ब्रांच में करंट की वैल्यू आ गई पॉजिटिव। सपोज आई टू की वैल्यू जो आई, आई टू बराबर दो एम्पियर आ गया और आई थ्री बराबर कितना आ गया, वन एम्पियर। अगर आई टू बराबर टू एम्पियर है, आई थ्री बराबर वन एम्पियर है, तो बताओ आई थ्री, आई, आई वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आई वन बराबर माइनस थ्री एम्पियर। एक एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं, है ना। तो आई वन की वैल्यू आपके पास कितनी आ जाएगी, आई वन बराबर आ जाएगी आपके पास माइनस में थ्री एम्पियर। तो माइनस का क्या मतलब हुआ, माइनस का यहाँ मतलब ये होता है कि जो आपने डायरेक्शन माना है वो डायरेक्शन आपका जस्ट उल्टा है।
आंसर गलत नहीं है, आंसर आपका सही आता है, मतलब जो मैग्नीट्यूड है करंट की जो वैल्यू है आएगी तीन एम्पियर ही, लेकिन जो आपका डायरेक्शन है वो डायरेक्शन जो आपने माना है वो प्रिडिक्टेड डायरेक्शन से जस्ट ऑपोजिट डायरेक्शन में सही आंसर होगा। तो इसीलिए किरचॉफ फर्स्ट लॉ कभी गलत होता ही नहीं है, आप चाहे जैसे करंट मान सकते हो, छूट है। किरचॉफ फर्स्ट लॉ जब अप, उन्होंने जब अपना लॉ दिया था तभी उन्होंने बोला था कि मेरा लॉ लगाओ और आपको छूट है, अगर आपको समझ में नहीं आता है करंट किस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, किस डायरेक्शन में बह रहा है, तो आप किसी भी डायरेक्शन मान लो और मेरा लॉ लगा दो, और अगर मेरा लॉ ढंग से लगा दिए तो कभी भी तुम्हें दिक्कत नहीं होगा, आंसर हमेशा से, आ, आंसर हमेशा सही आएगा, आंसर कभी भी गलत नहीं आता है। इसीलिए कहता, कहते हैं हम कि circuit के क्वेश्चन कभी गलत होते ही नहीं है। अगर करंट निकाल के निकालने को कह दिया circuit में तो खुश हो जाओ, क्योंकि किरचॉफ भाई साहब हमारे साथ हैं, और किरचॉफ भाई साहब हमारे साथ हैं तो भाई गलत आंसर तो आ ही नहीं सकता, लेकिन ढंग से लगाने आना चाहिए इनको, ठीक है। तो मैं कह ये रहा हूं यार कि अगर आपका मान लो, मान लो आ, करंट की वैल्यू आपकी निगेटिव आ गई, तो निगेटिव का क्या मतलब है, जो आपने डायरेक्शन माना है उसका जस्ट ऑपोजिट डायरेक्शन में करंट बहेगा। और अगर करंट की वैल्यू निगेटिव आ गई, अब पॉजिटिव आ गई, इसका मतलब जो आपने डायरेक्शन माना है वो सही है, बस इतनी सी बात है। अगर इस तरीके से मानेंगे तो पक्का है इन तीनों में से कोई ना कोई एक डायरेक्शन उल्टा आएगा ही आएगा, क्योंकि हम मन ही मन जानते हैं अगर हमने तीनों में तीनों को निकलते हुए माना है उसमें से कोई ना कोई डायरेक्शन पक्का उल्टा है, क्योंकि ऐसा तो हो ही नहीं सकता, है ना। चलो सवालों समझते हैं, सवाल क्या है। मान लेते हैं, मान लेते हैं हमारे पास एक circuit है ये, आपसे मैं दो तीन चीज पूछूंगा, है ना, और इस सवाल से आपको एनालाइज भी कराऊंगा। मान लेते हैं ये पाँच वोल्ट है, ये सिक्स वोल्ट है, है ना, ये टेन वोल्ट है, ये दो ओम, ये एक ओम और ये चार ओम, ये भी दो ओम मान लो, ये भी दो ओम मान लो। क्वेश्चन में ये कह रहा है कि find out the potential of the junction point, इस पॉइंट का पोटेंशियल बताना है वी नॉट। ये क्वेश्चन है आपका, पहला क्वेश्चन यही है कि find out the potential of the junction. तो find out the potential of the junction, तो क्या करेंगे आप, सीधा सीधा किरचॉफ लॉ लगाओ यार, क्योंकि मैंने शुरुआत में तुमको क्या बोला कि Kirchhoff first law second law दोनों क्या बताता है, दोनों दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस या किसी पर्टिकुलर पॉइंट का पोटेंशियल बताता है और करंट की वैल्यू बताता है। दोनों में से कुछ भी पसंद हो, दोनों में से कुछ भी लगा दो, है ना। मैं दोनों तुमको बताऊंगा कि किरचॉफ ने क्या बता, क्या बताया था। पहले किरचॉफ फर्स्ट लॉ को ढंग से अप्लाई करना सीख जाते हैं।
तो अब अगर आप ध्यान से देखो तो मैंने अभी क्या बताया कि करंट को हमेशा जंक्शन पॉइंट से निकलते हुए मान लो, है ना। और सारा चीज बताऊँगा, देखो कब निगेटिव आएगा कब पॉजिटिव आएगा। पहले मान लो कि करंट जंक्शन से निकल रहा है। जंक्शन से निकलने का क्या मतलब, आप क्या मान रहे हैं? अगर करंट जंक्शन से निकल रहा है, ऊपर भी जा रहा है, इधर भी जा रहा है, इधर जा, इधर भी जा रहा है, इसका मतलब आप मा-, ये मान रहे हैं कि इसका जो पोटेंशियल होगा इससे भी ज्यादा है, इससे भी ज्यादा है, इससे भी ज्यादा है, आप ये मान ले रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो करंट जा रहा है भाई साहब इधर आई वन, करंट इधर भी जा रहा है आई टू, करंट इधर भी जा रहा है आई थ्री। तो फ्रॉम KCL ऐसे लिखते हैं, क्या लिखते हैं? From KCL. Kirchhoff current law के अनुसार क्या होगा? Kirchoff Current Law के अनुसार होगा कि I one plus I two plus I three is equal to zero. Incoming current is equal to outgoing current. Incoming current कोई था नहीं तो इसलिए मैंने क्या मान लिया, इसलिए मैंने मान लिया I one plus I two plus I three, है ना। सर क्यों मान लिए इस तरीके से, क्यों मान लिए? देखो ना, यहाँ पाँच दे रखा था, यहाँ पे छह दे रखा था, यहाँ दस दे रखा था। अब कैसे मानोगे कि, अ, करंट नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा, क्योंकि इसका पोटेंशियल नहीं पता था ना मैं, इस पॉइंट का पोटेंशियल में पता ही नहीं था कि कैसे पता करें कि ऊपर जाएगा करंट या नीचे जाएगा, इसलिए मैंने मान लिया करंट निकल ही रहा है, है ना। अब विश्वास करो कभी भी आंसर गलत नहीं आएगा। देखो, अ, आंसर क्या आता है इसका, करंट आई वन। अब इस आई वन की वैल्यू हम क्या लिखें, आई वन बराबर क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन में रेजिस्टेंस, और हमने यहाँ क्या माना है कि ये हायर होगा, तो वी नॉट माइनस पांच बाई वन, OhmsLaw लगाओ, वी नॉट आई वन बराबर potential difference V naught minus five by one, अच्छा ठीक है, प्लस आई टू बराबर क्या लिखेंगे, V naught minus six by two, और आई थ्री बराबर क्या लिखेंगे, V naught minus ten by कितना हो जाएगा टू, बराबर कितना हो जाएगा जीरो। अब देखो ना, दो का मल्टीप्लाई कर दो सब में, दो का मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा, टू वी नॉट माइनस में ten plus V naught minus six plus V naught minus ten is equal to zero. दो दो चार हो गया तो कितना हो गया फोर वी नॉट, और ये आपके पास दस दस बीस छः छब्बीस हो गया तो इधर हो गया ट्वेंटी सिक्स, और वी नॉट की वैल्यू आपके पास आ गई थर्टीन बाई टू, मतलब थर्टीन बाई टू मतलब six point five volt, six point five volt. सोच के देखो वी नॉट आ गया ना, यही आएगा, यही आपका आंसर है। जंक्शन पॉइंट का पोटेंशियल यही है वी नॉट, जंक्शन पॉइंट का पोटेंशियल आपका यही है, यही आपका जंक्शन पॉइंट का पोटेंशियल वी नॉट है सिक्स पॉइंट फाइव वोल्ट।
ठीक है, तो आपने ज़्यादा मान लिया फिर भी आंसर उसका आ गया, है ना। हाँ, अब देखो ज़्यादा मानने से गड़बड़ी कहाँ हुई, पोटेंशियल में कभी गड़बड़ी नहीं होगी, पोटेंशियल तो अपना आंसर आ जाएगा, पोटेंशियल में कभी गड़बड़ी नहीं होगी, गड़बड़ी कहाँ होगी देखना ध्यान से। अब जैसे मैंने आपसे पूछा बताओ करंट की वैल्यू बताओ, अब जब मैं करंट की वैल्यू आपसे पूछूँगा तो करंट की वैल्यू आप क्या लिखोगे, करंट आई वन लिखोगे, आई वन बराबर पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस, मतलब कितना 6.5 माइनस फाइव बाई वन, 6.5 माइनस फाइव, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी 1.5, मतलब थ्री बाई टू एम्पियर, मतलब 1.5 एम्पियर। अब मैंने आप, आपसे पूछा बताओ आई टू की वैल्यू बताओ, आई टू की वैल्यू क्या लिखोगे, 5.6 माइनस टू, 5.6 माइनस में ये कितना था 6.5 था, 6.5 माइनस में 6 अपॉन में कितना हो गया 2, and this is equal to point five by two. Point five by two का क्या मतलब है, पॉइंट फाइव बाई टू का क्या मतलब है भाई, पॉइंट फाइव बाई टू का मतलब ये है कि वन बाई फोर एम्पियर। ठीक है, अब मैं आपसे पूछता हूं आई थ्री की वैल्यू क्या होगी, आई थ्री की वैल्यू भी निकालो, वी नॉट की वैल्यू 6.5 माइनस टेन बाई कितना हो गया 2, तो 6.5 माइनस टेन इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 3.5 बाई टू। ठीक है, 3.5 को सेवन बाई टू लिख सकते हैं और सेवन बाई टू लिख सकते हैं, तो क्या लिखेंगे इसको सेवन बाई फोर एम्पियर। लेकिन ध्यान रहे ये माइनस में है। अब माइनस का क्या मतलब है, माइनस का यहाँ क्या सेंस हुआ, माइनस का सेंस ये है कि जो डायरेक्शन आपने आई थ्री की मानी है वो आई थ्री का डायरेक्शन जस्ट उल्टा है, यही गड़बड़ हुआ बस, और कुछ भी गड़बड़ नहीं होगा। ठीक है, करंट अगर निकलता हुआ मान लोगे, करंट अगर निकलता हुआ मान लोगे तो बस गड़बड़ी क्या होगी, डायरेक्शन की गड़बड़ी आएगी, वैल्यू हमेशा सेम आएगा, वैल्यू हमेशा क्या आएगा, सेम आएगा। मतलब कि आई थ्री का डायरेक्शन आपने ऐसे माना है, मतलब करंट ऐसे आ रहा है बस। तो यहाँ पर लिख सकते हैं आप, क्या लिखेंगे यहाँ पर, direction of I three, direction of hence करके, hence direction of I three is in opposite direction of predicted direction, predicted direction, predicted direction का हमेशा क्या होगा, उल्टा होगा, और ये माइनस साइन बता रहा है। इसका मतलब सही सही circuit क्या हुआ आपका, मतलब सही सही करंट कैसे फ्लो कर रहा है। अगर सही सही करंट की अगर हम बात करें तो वो भी बना के मैं दिखाता हूं आपको, वो भी बना के मैं दिखाता हूं आपको। तो करंट कुछ इस तरीके से बह रहा है, ठीक है भाई, तो करंट इसमें बह रहा है ऊपर की तरफ, I one की वैल्यू कितनी है, three by two ampere. Current इसमें बह रहा है, पॉजिटिव आया था मतलब सही बह रहा है, वन बाई फोर एम्पियर। और इसमें जो करंट बह रहा है ऐसे बह रहा है, कितना, सेवन बाई फोर एम्पियर। देखना सब कुछ सही बैठेगा। इधर से आने वाली करंट कितनी है, सेवन बाई फोर, तो बताओ जाने वाली करंट कितनी है, थ्री बाई टू और वन बाई फोर। जरा ऐड करके देखो क्या सेवन बाई फोर आ रहा है। अगर three by two plus one by four seven by four के बराबर आ गया, इसका मतलब हमारा आंसर सही है, है ना भाई। तो देखो जरा, तो आंसर सही आ रहा है, three by two plus one by four और टू का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, ऊपर हो गया six by four, six plus one seven by four, correct. मतलब जो हमने किया, जो हमने सीखा वो बिल्कुल सही है। तो पूरा कहानी का पूरा सार क्या था, कहानी का पूरा सार ये था कि यार तुम किरचॉफ फर्स्ट लॉ लगा रहे हो तो लगाओ, लेकिन इसमें इस तरीके से नहीं कि अपने से मान लो कि इधर से करंट आ रहा है उधर जा रहा है, करोगे तब भी आंसर आएगा, लेकिन वहां आप गड़बड़ी कर जाएंगे। ठीक है, तो हमारी बात मानो तो हमेशा जंक्शन पॉइंट से करंट, सारी करंट्स निकलते हुए मान लो, और जब सारी करंट्स निकलते हुए मान रहे हो उसका मतलब जंक्शन पॉइंट का पोटेंशियल हायर मान रहे हो, और अगर हायर मान रहे हो तो उसको हायर मानते हुए हर जगह का करंट लिखो, पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस। देखा था ना मैंने V naught minus V naught minus V naught minus करके लिखा था, और जब ये सारी करंट्स लिखी तब भी मैंने V naught minus V naught minus करके लिखा, क्योंकि अभी भी हम क्या मान रहे हैं, वी नॉट की वैल्यू हायर मान रहे हैं, भले ही उसकी वी नॉट की वैल्यू आ गई है लेकिन फिर भी हम हायर उसी को मान रहे हैं। और करके देखा तो ये पाया कि दो तो पॉजिटिव आ गया और एक निगेटिव आ गया, इसका मतलब हम ये समझ गए, हम ये समझ गए करंट, करंट हमारा प्रेडिक्टेड डायरेक्शन से उल्टा है, प्रेडिक्टेड डायरेक्शन से उल्टा है। अब देखो ना, इसमें करंट पॉजिटिव आया तो ऑब्वियस सी बात है ये 6.5 आया तो इससे तो हायर ही है और इससे भी हायर है। और यहाँ निगेटिव आने का क्या सेंस हुआ, यहाँ निगेटिव आने का सेंस ये हुआ कि भैया ये लोअर था और ये हायर था, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ से यहाँ करंट फ्लो करेगा। लेकिन पहले हमें नहीं पता था, पहले तो हमें नहीं पता था, इसलिए हमने मान लिया। ठीक है, एक सवाल और करो, थोड़ा कॉन्सेप्ट बूस्ट हो जाए तुम्हारा। इसी बेस पर, इसी बेस पर एक सवाल और करो। चलो, जैसे मैंने बोला इस तरीके से रेजिस्टेंस है, हम्म, एक बैटरी यहां लगी है, एक रेजिस्टेंस यहां है, एक बैटरी यहाँ है, एक रेजिस्टेंस यहाँ है। One ohm, one ohm, two ohm, छः वोल्ट, चार वोल्ट, दो वोल्ट। क्वेश्चन आपसे कह रहा है find out the current in each branch. Her branch का आपको, हर ब्रांच में आपको करंट बताना है। तो क्या यहाँ पे जीरो मान के चालू हो सकते हैं क्या? तो ऑब्वियस सी बात है यार, नहीं, प्रॉब्लम हो जाएगी। आप जीरो मान के चालू होकर देखो एक जगह फंस जाओगे, इस तरीके के सवाल में एक जगह फंस जाओगे, है ना। तो सबसे पहले आप जीरो मान के करंट निकालने की कोशिश ही किया करो। जब फंस जाओ तो समझ जाओ, जब फंस जाओ तो समझ जाओ कि KCL लगेगा, है ना। ऐसे लॉजिक लगाना है। पहले तो आप यही मानो कि हम जीरो मान के चालू होंगे, देखे करंट आ रहा है कि नहीं, हर जगह का पोटेंशियल लिख पा रहे हैं कि नहीं। और अगर जिस दिन फंस जाओ उस दिन क्या कर दो, जिस दिन फंस जाओ उस दिन KCL लगाना स्टार्ट कर दो, ठीक है। चलो देखो क्या करते हैं। अब अगर आप ध्यान से देखो, अगर आप ध्यान से देखो तो एक काम करो ना, इस रेजिस्टेंस को ऊपर लगाओ और इस बैटरी को नीचे लगाओ। ये भले ही आपका क्वेश्चन में दिया गया था, लेकिन तुम इसे मिटाकर चार वोल्ट को नीचे बनाओगे और एक ओम को ऊपर बनाओगे। मैंने जानबूझ के इसको बनाया था, ये कॉन्सेप्ट आपको बताना था। क्यों? क्योंकि रेजिस्टेंस को चाहे ऊपर बनाओ, बैटरी के लेफ्ट साइड में बनाओ, चाहे राइट साइड में बनाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। समझ गए बात? इसी तरीके से अगर circuit में इस तरीके से दिया हुआ है तो इस बैटरी को नीचे बनाओ, फायदा हो जाएगा, क्योंकि लोअर पोटेंशियल हमें मिल जाएगा नीचे ना। तो इसे एक ओम से हटाकर उधर बनाएंगे और इस दो वोल्ट को हटाकर नीचे बना देंगे। समझ गए बात? पीछे, पिछली पिछले लेक्चर में बताया था ना कि रेजिस्टेंस को, रेजिस्टेंस को बैटरी के चाहे लेफ्ट साइड में बनाओ चाहे राइट साइड में बनाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। वही काम मैंने किया है तो कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं। ये भी वन ओम है, ये बात। अब जरा जीरो मानो, देखो हर जगह का पोटेंशियल लिख पाते हो क्या? यहां मैंने जीरो मान लिया, यहां जीरो है तो हर जगह पोटेंशियल जीरो रहेगा, यहां जीरो है तो यहां भी पोटेंशियल जीरो रहेगा, और यहां जीरो है तो यहां कितना रहेगा, सिक्स वोल्ट। क्यों भाई सिक्स वोल्ट? क्योंकि ये माइनस है, ये प्लस है, बढ़ गए पोटेंशियल। ये माइनस है, ये प्लस है, बढ़ जाएंगे तो यहाँ कितना आ जाएगा, चार वोल्ट। यहाँ कितना आ जाएगा, चार वोल्ट। ये माइनस है, ये प्लस है, तो यहाँ का पोटेंशियल कितना आ जाएगा, दो वोल्ट। अब देखो ना, इस रेजिस्टेंस के एक टर्मिनल पे मैंने चार वोल्ट लिखा, इस रेजिस्टेंस के दूसरे टर्मिनल पे मैं लिख सकता हूं, मैं दो वोल्ट लिख सकता हूं, इस रेजिस्टेंस के इस टर्मिनल पे छह वोल्ट, लेकिन ये वाला टर्मिनल बच गया, क्योंकि दो वोल्ट यहाँ लिखने के बाद हम यहाँ का पोटेंशियल नहीं लिख सकते क्योंकि ये तो रेजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस ड्रॉप करता है, पता नहीं कितना है, मुझे नहीं पता। यहाँ पर यहाँ चार वोल्ट है, उस साइड नहीं लिख सकते क्योंकि रेजिस्टेंस था। यहाँ छह वोल्ट है और यहाँ हम नहीं लिख सकते। अब तो आ गई प्रॉब्लम और फंस गए। और जिस दिन फंस जाओ Kirchoff Current Law को याद करो, KCL साहब को याद करो, किरचॉफ साहब को याद करो और लगा दो, आंसर आ जाएगा। क्योंकि मैंने आपको पिछले वाले circuit में सिर्फ इतना ही पार्ट तो दिया था, बस मैं बैटरी वैटरी नहीं लगाया था, आपको दिखाया नहीं था, लेकिन इतना ही पार्ट तो मैंने दिया था आपको, तो बस आज भी वही दिया हूं, है ना। जीरो जीरो मानो और हर जगह पोटेंशियल लिखो, जब फंस जाओ, अगर फंस जाओ तो वहां एक्स मान लो, मतलब उसका पोटेंशियल क्या मान लो, एक्स, और एक्स को हमेशा बड़ा मानो। तो वहां का पोटेंशियल मैंने मान लिया, वहां का पोटेंशियल कितना है, X. Suppose this potential is X, और करंट को निकलता हुआ मान लो, इधर से भी करंट निकलता हुआ मान लो, इधर से निकलता हुआ मान लो, इधर से भी निकलता हुआ मान लो, है ना भाई। अब मैं करंट ड्रॉ नहीं करूंगा क्योंकि करंट ड्रॉ कर दूंगा तो मैं इसी circuit में सही करंट ड्रॉ करूंगा, है ना। पहले निकलता हुआ मानो, देखो क्या लिखूंगा इधर, I one plus I two plus I three बराबर जीरो। यहीं पे अच्छा मैं बना देता हूं, इधर I one है, इधर आई टू है और नीचे की तरफ I three है, है ना। इस वायर में मत बनाना। तो ध्यान दो, I one की वैल्यू क्या लिखूंगा, higher minus lower, higher मैंने सिक्स माना है, x माइनस सिक्स अपॉन में रेजिस्टेंस कितना दो, x minus two, x minus two upon में कितना one, x minus four, x minus four upon में कितना वन, बराबर कितना हो गया जीरो। दो का मल्टीप्लाई कर दो सब में, कितना आ जाएगा, x minus six plus two x minus four plus two x minus eight बराबर जीरो। दो दो चार, चार एक पाँच, पाँच एक्स अब बराबर कितना आ जाएगा अट्ठारह, और एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी एटीन बाई फाइव वोल्ट आएगी, क्योंकि एक्स क्या है, पोटेंशियल है। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई फाइव वोल्ट, मतलब थ्री पॉइंट सिक्स वोल्ट समथिंग, हाँ वही आ रहा है थ्री पॉइंट सिक्स वोल्ट, ठीक है। अब पोटेंशियल तो पूछा नहीं था लेकिन निकाल दिया, क्योंकि जब तक पोटेंशियल नहीं निकालोगे तो करंट कैसे निकालोगे, एक्स तो चाहिए ना आपको। करंट मैंने लिखा I one की वैल्यू, I one बराबर बताओ कितना आ जाएगा, I one की वैल्यू आ जाएगी थ्री पॉइंट सिक्स, है ना, या फिर eighteen by five, eighteen by five minus six by two, बताओ कितना आ जाएगा, पाँच छंग तीस आ जाएगा, माइनस बारह, माइनस बारह बाई दस, मतलब माइनस बारह बाई दस की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस बारह बाई दस की वैल्यू हो गई minus six by five ampere, ठीक है भाई। अच्छा, आई टू की वैल्यू कितनी आ गई, अगर आई टू आपसे पूछा जाए तो आई टू की वैल्यू क्या लिखेंगे, eighteen by five माइनस टू और पाँच दूनी दस कितना हो गया, एट बाई फाइव एम्पियर। फिर उसके बाद आई थ्री की वैल्यू पूछी जा सकती है। अब आई थ्री की वैल्यू अगर आपसे पूछी जाएगी तो आई थ्री निकाल दो, आई थ्री निकाल दो यार। आई थ्री कितनी आ जाएगी आपके पास, x, x minus four, x minus four by one है तो एटीन बाई फाइव माइनस में कितना फोर, एटीन बाई फाइव माइनस में फोर, पाँच चौक कितना जाएगा बीस, इसकी वैल्यू कितनी हो गई minus two by five ampere. तो सोचो ना निगेटिव कौन कौन सा आया है, निगेटिव आपका आया है आई वन और निगेटिव कौन सा आया आई थ्री। तो इसका मतलब आई वन आई थ्री दोनों का डायरेक्शन अपोजिट है जो आपने माना है, हमने तो जाते हुए माना है, इसका मतलब वो आ रहा है, मतलब डायरेक्शन जस्ट अपोजिट है। इसका मतलब कौन कौन सा, आई वन और आई थ्री। आई वन का डायरेक्शन ऐसे है, आई वन का डायरेक्शन देखो ऐसे है, और आई थ्री का डायरेक्शन मैंने नीचे माना था तो इसका मतलब आई थ्री का डायरेक्शन ऊपर है। अच्छा, इसकी वैल्यू कितनी है, ये आई थ्री की वैल्यू कितनी है, आई थ्री की वैल्यू आपके पास है टू बाई फाइव एम्पियर। अब माइनस हटा दो क्योंकि डायरेक्शन आप बदल दियो, क्योंकि ये डायरेक्शन ही बताता है। और ये कितना है सिक्स बाई फाइव एम्पियर, ये आई वन बराबर सिक्स बाई फाइव एम्पियर। देखो ना आई टू पॉजिटिव आया, इसका मतलब ये एट बाई फाइव एम्पियर, मतलब ये सही था, मतलब ये कितना है एट बाई फाइव एम्पियर। अब वेरीफाई भी कर लो क्या हम सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। सोचो ना यहाँ करंट आ रहा है सिक्स बाई फाइव, आ रहा है टू बाई फाइव, ऐड करो एट बाई फाइव चला गया, मतलब सब जो किया जो समझा और सब कुछ सही है। ठीक है, देखो आने वाली करंट कितना है सिक्स बाई फाइव, आने वाली current two by five, add कर दो six by five plus two by five eight by five, वो एट बाई फाइव जा रहा है कैलकुलेशन से, इसका मतलब आंसर मेरा सही है। तो क्वेश्चन ऐसे ऐसे ही सॉल्व किया जाता है यार। एक आध क्वेश्चन और दो क्वेश्चन देख लो, देखते हैं। Kirchoff Current Law का यूज करते हुए क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। चलो हम्म, मान लो circuit आपका कुछ ऐसा दे रखा है, कैसा दे रखा है, ऐसा।
ठीक है भाई, ये है ऐसा, ये चार वोल्ट, ये दो वोल्ट, ये भी चार वोल्ट, ये दो ओम, ये दो ओम, ये एक ओम और ये एक ओम। क्वेश्चन आपसे कह रहा है फाइंड आउट द, क्या बोल रहा है, find out the current in each path and potential difference between X and Y. ये पॉइंट आपका एक्स हो गया और ये पॉइंट आपका वाई हो गया। पोटेंशियल डिफरेंस भी पूछा है और करंट भी पूछा है। तो सबसे पहले करंट निकालो। तो क्वेश्चन में लिख दे रहा हूं, find number A current in, current in each branch, हर ब्रांच में करंट बताओ। और दूसरा आपका पूछा है B potential difference, potential difference between X and Y, X और वाई दोनों में पोटेंशियल डिफरेंस बताना है। देखो कैसे करोगे, इसको करने का क्या तरीका है, वही तरीका है जो पहले वाला था, है ना, कुछ अलग नहीं होगा, कुछ अलग से ऐड नहीं करूंगा, वही काम करूंगा फिर से। तो किरचॉफ फर्स्ट लॉ की मदद से देखो मैंने क्या, मैं क्या क्या कर सकता हूँ। मैं करंट भी निकाल सकता हूँ, पोटेंशियल डिफरेंस भी निकाल सकता हूँ, पोटेंशियल भी निकाल सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ, है ना। देखो एक बार अगर करंट आ गया इस वाले ब्रांच में तब तो तुम लिख ही सकते हो पोटेंशियल डिफरेंस। पिछले लेक्चर में सिखाया था कि अगर किसी पाथ में करंट हो, रेजिस्टेंस लगा हो, बैटरी लगा हो, तो पोटेंशियल डिफरेंस लिख सकते हैं ना। एक जगह से चल के दूसरी जगह पर पहुंचते हैं, है ना, और प्लस माइनस वाला कॉन्सेप्ट लगाते हैं। तो सबसे पहले क्या करो ना, सबसे पहले करंट निकालो। अब करंट निकालने के लिए कुछ अजीब सा circuit बना हुआ है, इस अजीब से circuit को मैं थोड़ा सॉल्व करता हूँ, रिजॉल्व करता हूँ। रिजॉल्व करने का क्या तरीका है? रिजॉल्व करने का तरीका यह है कि इसको हटा लो भाई, ये एक ओम, इस एक ओम को हटाकर यहां लगा दो, ये हो गया दो ओम। कैसे? क्योंकि दोनों सीरीज में है।
एक काम तो ये हो गया, इस बैटरी को लेफ्ट में लगाओ, इस बैटरी को राइट, सॉरी रेजिस्टेंस को राइट में लगाओ, कर सकते हैं। तो ये दो, दो ओम हमने हटाकर यहाँ पर बैटरी लगाई, पोलैरिटी नहीं चेंज करनी है, पोलैरिटी वैसी ही रखनी है, है ना भाई। कई लोग पोलैरिटी बदल देंगे, कहा पोलैरिटी बदल दो, है ना, जब करना ही है तो अपने मन से करो भाई, पोलैरिटी वोलैरिटी नहीं बदलनी है भाई। और ये चार वोल्ट है और ये कितना है, दो ओम, हटा दिया बस। अब क्या करना है कि जीरो मानो और चालू हो जाओ, जीरो मानकर चालू हो जाओ। इस पॉइंट पर आप पोटेंशियल जीरो मान लो, जैसे जीरो मानोगे तो ध्यान दो, जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी कितना जीरो, तो ये है माइनस, ये है प्लस, यहाँ का पोटेंशियल कितना हो गया चार वोल्ट। ये जीरो, ये प्लस, ये माइनस, यहाँ का पोटेंशियल कितना माइनस चार, ये जीरो, ये माइनस, ये प्लस, बढ़ गए, कितना हो गया प्लस दो। ठीक है भाई, तो ध्यान से देखो, इस पॉइंट का पोटेंशियल बचा रह गया। किस पॉइंट का पोटेंशियल? इस पॉइंट का पोटेंशियल बचा रह गया। और अगर इस पॉइंट का पोटेंशियल बचा रह गया तो आप क्या करें, करें क्या, लगाओ Kirchoff current law. करंट ऐसे जाता हुआ मान लो, करंट ऐसे जाता हुआ मान लो, करंट ऐसे जाता हुआ मान लो। Suppose this is your I one, this is your I two and this is your I three. I one की वैल्यू रेजिस्टेंस के अक्रॉस लिखोगे, एक टर्मिनल चार है, एक टर्मिनल वाई है, तो क्या लिखोगे, हायर पोटेंशियल वाई है, तो लिखोगे, लिखेंगे आप फ्रॉम किरचॉफ KCL लिखेंगे, एक बार लिखेंगे जरूर, I one plus I two plus I three बराबर zero. I one plus I two plus I three बराबर जीरो। बताओ आई वन की वैल्यू क्या लिखोगे, वाई, वही का उसी पॉइंट का पोटेंशियल बताना है, Y minus four by two plus I two की वैल्यू क्या लिखोगे, Y minus two, potential difference, Y minus two by two plus यहां क्या लिखोगे, Y minus of minus four, तो कितना हो गया प्लस फोर हो गया, अपॉन में टू बराबर कितना हो गया जीरो। बहुत अच्छे से अगर आप देखें एलसीएम लेके सॉल्व कर दिया, दो ही आएगा एलसीएम सबका, है ना। तो ये दो जाके उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो क्या बचेगा, बचेगा आपके पास y minus four plus y minus two plus y plus four बराबर जीरो, फोर और माइनस फोर चला गया, वाई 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 कितना हो गया थ्री वाई, और बराबर कितना हो गया टू, और वाई की वैल्यू कितनी आ गई, वाई बराबर आपके पास आ गया टू बाई थ्री वोल्ट। समझ गए बात। अब आपसे वाई का पोटेंशियल भी पूछता ना, यहाँ का पोटेंशियल आप बता सकते थे टू बाई थ्री वोल्ट।
अच्छा टू बाई थ्री वोल्ट आ गया, बहुत अच्छी बात है। तो y की, y का जो पोटेंशियल आया वो टू बाई थ्री वोल्ट आ गया, बहुत अच्छी बात है। तो बताओ पोटेंशियल डिफरेंस कितना आएगा, two by three volt. Potential difference कितना, टू बाई थ्री वोल्ट। और हायर कौन होगा, हायर आपका y ही होगा, क्योंकि इसको तो मैंने जीरो माना था, इसको मैंने जीरो माना था, इसका मतलब पोटेंशियल डिफरेंस आपका जो आया वो potential difference V Y minus V X बराबर कितना है, V Y minus V X is equal to two by three volt. और हायर कौन है, वाई। वाई क्या है, हायर। आपको एक जगह पर जीरो मानने की अनुमति है और मान सकते हैं आप, बस एक ही जगह पर, हर जगह नहीं, एक जगह जीरो मानो और चालू हो जाओ हर जगह। तो एक जगह जीरो मान के जब आप सॉल्व करोगे तो उसके अकॉर्डिंग हर जगह का पोटेंशियल लिखोगे तो आप ये बता सकते हो कि कौन सा हायर होगा, कौन सा लोअर होगा, कितना ज़्यादा पोटेंशियल डिफरेंस होगा, कितना कम होगा। तो अच्छा, वाई का पोटेंशियल तो मैंने निकाला, उसकी वैल्यू कितनी है, टू बाई थ्री वोल्ट। लेकिन मुझे करंट निकालना था, मैंने इसका आंसर आपको दे दिया। मुझे करंट निकालना था, करंट निकालना था तो आई वन की वैल्यू कहाँ लिखूं, वहां लिखता हूं मैं। आई वन की वैल्यू निकालनी है तो आई वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आई वन, आई वन बराबर कितना भाई, two by three minus four by two, two by three, two by three minus four by two, three four जा ट्वेल्व हो जाएगा, माइनस टेन बाई सिक्स आ जाएगा आई थिंक, कितना, minus ten by six ampere. I two की वैल्यू बता दो, आई टू की value again two by three minus two, minus two by कितना, टू, थ्री टू जा six, again minus four by six, मतलब minus two by three, minus two by three. और इसको मैं लिख सकता हूँ फाइव बाई थ्री, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, फाइव बाई थ्री। अब अगर आपसे आई थ्री की वैल्यू पूछे तो आई थ्री क्या लिखेंगे, two by three plus four by two, two by three plus four by two, three four जा ट्वेल्व, मतलब फोर्टीन बाई सिक्स, मतलब seven by three, seven by three ampere. अब देखो दो ठो माइनस आया है ना, इसका मतलब डायरेक्शन ऑफ करंट उल्टा होगा, मतलब जो डायरेक्शन आपने माना है वो डायरेक्शन उल्टी है, डायरेक्शन ऐसे होगा आई वन की वैल्यू। और करंट जो है आई वन, वो आई वन करंट की वैल्यू आपकी जो होगी वो फाइव बाई थ्री एम्पियर होगी। अच्छा, यहाँ पे डायरेक्शन ऑफ करंट कितनी हो जाएगी, डायरेक्शन ऑफ करंट अपोजिट होगा, ऐसे ऐसे, और यहाँ पे जो वैल्यू आएगी आई थ्री, कौन सी है, आई टू है, वो आई टू की वैल्यू आपकी आएगी टू बाई थ्री एम्पियर।
और आई थ्री की वैल्यू पॉजिटिव आई है यार, तो इसका मतलब डायरेक्शन आपका क्या है, इसी डायरेक्शन में होगा, और ये आई थ्री है। इस आई थ्री की वैल्यू अगर मैं लिखूं तो आई थ्री की वैल्यू क्या लिखोगे, seven by three ampere. Check कर लो सब कुछ सही है क्या। फाइव बाई थ्री इधर आ रहा है, टू बाई थ्री इधर आ रहा है, ऐड कर दोगे सेवन बाई थ्री इधर चला जाएगा, मतलब सब कुछ एकदम बढ़िया है, सेट है। तो करंट की वैल्यू भी आ गई, पोटेंशियल डिफरेंस भी आ गया और इस पॉइंट का पोटेंशियल भी आ गया। अच्छा सर इसमें कंफ्यूजन है क्या, मैं इसको दूसरे तरीके से बताऊंगा। एक तो मैंने जीरो मान के यहाँ पे सॉल्व करके बता दिया, वाई का पोटेंशियल मैंने सॉल्व किया बता दिया, बस जब जीरो उसको मान लियो तो यहाँ का जो पोटेंशियल है वही पोटेंशियल डिफरेंस होगा, और हायर कौन होगा, ये वाला होगा। चलो दूसरा तरीका बताता हूँ, यहाँ से स्टार्ट हो जाओ वहां पहुंचो, ये वाला तरीका देख लो लगाकर, V X plus two minus गए, प्लस से माइनस गए घट गए माइनस फोर। उसके बाद करंट के डायरेक्शन है प्लस माइनस, मतलब इधर प्लस होगा इधर माइनस होगा, मतलब आप बढ़ जाओगे, इधर जा रहे हो ना तो बढ़ जाओगे, बढ़ जाओगे तो प्लस कितना बढ़ जाओगे, आई इंटू आर, आई कितना है seven by three into two कितना हो गया, कितना हुआ भाई fourteen by three, fourteen by three, और जहां पहुंचे वहां का पोटेंशियल वाई। जरा सॉल्व करो इसकी वैल्यू कितना आ जाएगी, माइनस ट्वेल्व, और इसकी वैल्यू टू बाई थ्री। तो ध्यान दो V X, V X plus two by three बराबर कितना आ गया वी वाई। अब देखो ना वी एक्स उधर जाके माइनस हो जाएगा और वी एक्स उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना आ गया two by three volt. Potential difference कितना आ गया टू बाई थ्री वोल्ट, वही तो मैं कह रहा था। और वी वाई ही ज्यादा होगा क्योंकि V Y minus V X आएगा, ऐसे भी आ गया। दूसरा तरीका, मतलब मैं प्रूफ कर रहा हूं कि हाँ मैंने जो सीखा है, मैं तो डायरेक्ट बता दिया तुमको कि यहाँ पे जीरो मान के सॉल्व कर दिया, यहाँ का पोटेंशियल आ गया तो वही पोटेंशियल डिफरेंस इधर आ गया। मतलब किरचॉफ फर्स्ट लॉ की मदद से दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस भी बताया, बताया जा सकता है, किसी पर्टिकुलर पॉइंट का पोटेंशियल भी बताया जा सकता है, जिस पॉइंट का पोटेंशियल पूछे वहीं लगा तो किरचॉफ लॉ, तुरंत आंसर आएगा। और करंट भी बताया जा सकता है। और इसके साथ साथ ये लॉ कभी भी गलत नहीं होता, ये लॉ कभी भी गलत नहीं होता। इसके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आप याद रखें, उसके बाद तो फिर मजे ही मजे हैं। ठीक है, तो और भी क्वेश्चंस अपने बुक से आप प्रैक्टिस करिएगा, है ना। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। तो अगले टर्न में मिलेंगे तो किरचॉफ सेकंड लॉ की बात करेंगे, मतलब बेसिकली KirchoffVoltageLaw की बात करेंगे और उस पर कुछ सवाल देखेंगे। फिर हम लोग सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन की तरफ बढ़ेंगे। ठीक है, तब तक पढ़ते रहिए। Thank you very much.